नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों झारखंड में एक नया वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये जो वैकेंसी निकली हुई है ना दोस्तों, ये एलडीसी जिसको बोलते हैं निम्न वर्गीय लिपिक हिंदी में, यानी दोस्तों ये एक तरह से बोल सकते हैं क्लर्क का पोस्ट है और एक स्टेनोग्राफर का, यानी दो प्रकार का पोस्ट पर वैकेंसी निकली हुई है। संपूर्ण जानकारी इसके इस वैकेंसी के बारे में देने वाले हैं। देखो सिलेबस में आप लोगों का कंफ्यूजन होगा क्योंकि इसमें देखो झारखंड के जो भी परीक्षाएं होती हैं उसमें तीन प्रकार का एग्जाम होता है, ठीक है, पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री। तो सारा कुछ आपको समझाने वाले हैं, पूरा वीडियो को देखिएगा। और ये जो वैकेंसी है ना, आप लोग पूछ सकते हो सर ये ऑल इंडिया वैकेंसी है, सारा कुछ मैं इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें आठ सौ तिरसठ पोस्ट है, जिसमें से एल डी सी आठ सौ छत्तीस है, बाकी स्टेनो का सत्ताईस पोस्ट है। और आज
तो आज से फॉर्म भराना स्टार्ट होने वाला था, यहाँ पर आप डेट देख सकते हो आज से लेकर उन्नीस तारीख तक, मगर दोस्तों आप डेट पड़ गया। देखो अब अब दोस्तों आपको दो ग्यारह दो नवंबर से फॉर्म भरा जाएगा और एक दिसंबर तक लास्ट डेट है। थोड़ा सा डेट बढ़ाया गया दोस्तों, दस दिन आगे बढ़ा दिया गया है, बारह दिन, ठीक है। और दोस्तों आपका जो पेमेंट का अंतिम तिथि है ना, ये नोटिफिकेशन के माध्यम से आज जारी किया गया, आपका चार बारह तक मध्यरात्रि तक पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ पर फोटो कब से अपलोड करना ये भी देख सकते हो। और अगर आपका संशोधन करना है ना तो ये दोस्तों उन नौ तारीख से लेकर ग्यारह तारीख के बीच में अगर कोई आपका करेक्शन करना है तो कर सकते हो। तो ये दोस्तों थोड़ा सा चेंजिंग हो गया, ठीक है।
B C one, B C two और अदर स्टेट का सौ रुपये लगेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दोस्तों, मैंने अदर स्टेट लिख दिया, इसका मतलब ऑल इंडिया कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। झारखंड में दोस्तों आप फॉर्म भरिएगा, झारखंड के बाहर के हैं तो जनरल से आप लोग फॉर्म भरिएगा, ठीक है, क्योंकि अदर से जनरल में अकाउंट होता है और एस सी एस टी को पचास रुपये लगेगा। एज की जो गणना है एक अगस्त दो हज़ार तेईस से किया जा रहा है मिनिमम एज, और मैक्सिमम एज की गणना एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस से किया जा रहा है, ठीक है। इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, हम आपको आगे क्लियर कर देंगे। जनरल अठारह से पैंतीस, B C one B C two अठारह से सैंतीस, फीमेल का दोस्तों अठारह से अड़तीस हर एक कैटेगरी का, और एस सी एस टी का अठारह से चालीस, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मिनिमम और मैक्सिमम एज एक अगस्त दो हज़ार तेईस तक आपका मिनिमम अठारह साल होना चाहिए और एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस तक मैक्सिमम आपका कैटेगरी में जैसे जनरल है तो पैंतीस साल, B C one B C two है तो सैंतीस साल। ये कब तक होना चाहिए दोस्तों? एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस तक, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो दोस्तों, सबसे पहले क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास भी वैकेंसी है, कोई दिक्कत नहीं है, परसेंटेज वगैरह का इशू नहीं है इसमें, बस आप ओनली पास हो ना तो आप लोग फॉर्म को भर सकते हो, ओनली इसमें पास कैंडिडेट का मांगा गया है। रिटर्न पहले होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट, तीन गुना बच्चों के स्किल टेस्ट के लिए रिजल्ट दिया जाएगा। स्किल टेस्ट कहने का मतलब क्या है दोस्तों, ये आपका ये आपका स्किल मतलब टाइपिंग टेस्ट होगा, ठीक है। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, रिटर्न आपका समझिएगा सिलेबस। पेपर वन भाषा ज्ञान क्वालिफाई नेचर का है, इसका मेरिट से कोई लेना देना नहीं है, बस आपको क्वालिफाई करना है। हिंदी इंग्लिश प्लस हिंदी पूछेगा, मिनिमम थर्टी परसेंट आपको लाना है, ठीक है। डिटेल सिलेबस हम आपको आगे दिखाएंगे। पेपर टू क्षेत्रीय यानी रीजनल भाषा आपका पूछेगा, इसमें अलग अलग प्रकार के भाषाएं हैं, तीस परसेंट आपको इसमें लाना होगा। उसके बाद दोस्तों पेपर थ्री है जिसमें समान ज्ञान है, इसमें भी मिनिमम तीस परसेंट। अब देखो यहाँ पर दोस्तों जो ये पेपर टू देख रहे हो आप, ये वाला, ठीक है, और पेपर थ्री, इसी पर आपका मेरिट बनेगा। पेपर वन तो क्वालिफाई है, लेकिन पेपर टू और पेपर थ्री पर ही आपका फाइनल मेरिट बनेगा और इस दोनों में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाना है। अब आपका सवाल क्या रहेगा पेपर वन में, ध्यान समझिएगा, जिसमें भाषा ज्ञान है। इसमें दोस्तों एक सौ बीस क्वेश्चन तीन सौ साठ नंबर का, एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, दो घंटे का समय है, वन बाई थ्री आपका निगेटिव मार्किंग है। हिंदी से आपका साठ क्वेश्चन है, इंग्लिश से आपका साठ क्वेश्चन है, साठ साठ एक सौ बीस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तीन नंबर का, तीन सौ साठ नंबर हो गया, दो घंटे का समय, वन बाई थ्री आपका निगेटिव। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश सिक्सटी सिक्सटी क्वेश्चन है, इसमें से आपको कितना लाना है पास करने के लिए, थर्टी परसेंट, यानी एक सौ बीस का हम थर्टी परसेंट अगर हम निकालते हैं तो भाई कितना होता है, फटाफट निकाल देता हूँ। ये दोस्तों आपका छत्तीस क्वेश्चन अगर आप सही करते हो तो आपका रिजल्ट हो जाएगा। तो सौ एक सौ बीस में से छत्तीस क्वेश्चन या हिंदी में ला दो या इंग्लिश में ला दो या दोनों में जोड़ कर ला दो, आसानी से ये निकल जाएगा, सभी बच्चे इसको पास कर लेंगे, निन्यानवे परसेंट बच्चे पास कर लेंगे। अब मेन है यहाँ पर पेपर टू और पेपर थ्री, इसी पर आपका मेरिट बनेगा। पेपर टू है क्षेत्रीय रीजनल भाषा, ये दोस्तों आपका कौन कौन सा भाषा है, इसमें कोई एक भाषा आपको चूज करना होगा। आपको मैं बता देता हूँ, देखो इसमें हिंदी है, इंग्लिश है, उर्दू है, संथाली है, बांग्ला है, मुंडा है, बहुत सारी भाषाएं हैं। उसमें से कोई एक भाषा आपको चुनना होगा। तो ज़्यादातर बच्चा हिंदी चुनेगा, नहीं तो कोई इंग्लिश मीडियम से तो इंग्लिश चुनेगा, नहीं तो उर्दू जो करते हैं वो चुनेंगे, ठीक है, या लोकल वहाँ का अगर संथाली बांग्ला या मुंडा जो बोलते हैं वो चुनेंगे। ज़्यादातर बच्चे नाइन्टी परसेंट बच्चे हिंदी चुनेंगे। तो ये दोस्तों आपका जो भी आप भाषा चुनोगे, कोई एक भाषा, उसका आपका पेपर होगा, सौ क्वेश्चन उसमें से पूछा जाएगा। ये जो पेपर है सारा ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा, मल्टीपल चॉइस, ये नहीं कि दोस्तों आपका डिस्क्रिप्टिव हो, चार ऑप्शन रहेगा उसी में से आपका सवाल रहेगा। सौ क्वेश्चन तीन सौ नंबर का, दो घंटे का समय, वन बाई थ्री आपका निगेटिव, ठीक है, समझ गए। क्षेत्रीय भाषा पेपर टू, चलो इसका मेरिट में लेना देना है तो इसी में ज़्यादा नंबर आपको लाना है। और पेपर थ्री एक सौ बीस क्वेश्चन तीन सौ साठ नंबर का, एक क्वेश्चन क्योंकि तीन नंबर का है, दो घंटे का समय, वन बाई थ्री निगेटिव है। ये सवाल इसमें क्या पूछेगा भाई, जीके जीएस से तीस क्वेश्चन, झारखंड से स्पेशल चालीस जीके। झारखंड जीके में दोस्तों झारखंड का इतिहास, झारखंड का भूगोल, सारा कुछ हम आपको डिटेल सिलेबस आगे बताएंगे, ठीक है। कंप्यूटर से आपका पचास क्वेश्चन, तो ये दोस्तों हो गया। अब पेपर टू, ये ध्यान रखिएगा पेपर टू और दोस्तों आपका पेपर थ्री, इसी पर आपका फाइनल मेरिट बनेगा, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने पहले ही आपको बता दिया। अब डिटेल सिलेबस आपको मैं दिखा देता हूँ।
देखिए दोस्तों सिलेबस को ध्यान से समझिएगा। सबसे पहला जो पेपर है ना ओ एम आर यानी ऑफलाइन होगा। और यहाँ पे एक चीज़ आप पढ़िएगा, अच्छा चीज़ किया गया दोस्तों, यदि परीक्षा विभिन्न समूह में लिया जाता है यानी एक से ज़्यादा शिफ्ट में, जाहिर सी बात है ज़्यादा बच्चे अप्लाई करेंगे तो एक से ज़्यादा शिफ्ट एग्जाम होगा, तो आपका नॉर्मलाइजेशन की जो प्रक्रिया है ना वो अपनाया जाएगा। और नॉर्मलाइजेशन किस आधार पर होगा भैया, ये अंक के आधार पर तैयार किया जाएगा। देखो मेगा सूची में प्राप्त नॉर्मलाइज अंक के आधार पर आपका जो तैयार किया जाएगा। तथा दोस्तों परीक्षा पर का प्रकाशन के पश्चात उन्हें नॉर्मलाइज अंक ही दिया जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। परीक्षा यहाँ पर देखो दोस्तों, परीक्षा एक चरण में होगा, मुख्य परीक्षा ली जाएगी, ठीक है। सबसे पहले देखो यहाँ पर दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, एक परीक्षा के लिए दोस्तों प्रत्येक के लिए दोस्तों यहाँ पर देखो तीन अंक दिए जाएंगे और एक अंक की कटौती की जाएगी, यानी वन बाई थर्ड आपका निगेटिव हो गया। सबसे पहले डिटेल्स का सिलेबस बात करते हैं। देखो सबसे पहले मुख्य परीक्षा में तीन पत्र होंगे, तीन पेपर जैसे कि मैंने बताया, तीन पालियों में लिया जाएगा, अलग अलग पाली में होगा, प्रत्येक के लिए दो घंटे का समय। और सवाल क्या रहेगा, जो मुख्य परीक्षा का सिलेबस पे बात किया जाए ना, यहाँ पर हिंदी पर दोस्तों आपका बीस प्रश्न रहेगा हिंदी अनुच्छेद से संबंधित, और हिंदी व्याकरण पर, जैसे दोस्तों व्याकरण कहने का मतलब क्या है ना, हिंदी के व्याकरण से जुड़ा हुआ शब्द आपका सवाल रहेगा चालीस प्रश्न, ठीक है। ये दोस्तों पेपर वन जो क्वालिफाई नेचर का है, समझ गए बात बात को। देखो भाषा ज्ञान में अंग्रेजी का अनुच्छेद रहेगा बीस प्रश्न, और व्याकरण पर फिल इन द ब्लैंक रहेगा, प्रीपोजिशन, ये सब दोस्तों आपका रहेगा चालीस प्रश्न रहेगा, ठीक है। चलो अब क्षेत्रीय भाषा जो कि दोस्तों आपका कोई एक चुनना था उसका यहाँ पर है सारा डिटेल्स में, अगर पढ़ना चाहते हो तो देखो क्या है दोस्तों, उरांव भाषा हो गया, ठीक है, यहाँ पर सारा डिटेल्स में दिया गया है। जैसे अब हिंदी का दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि देखिए दोस्तों ये यहाँ पर हिंदी है, तो हिंदी में आपका काव्यखंड यहाँ पर पढ़ सकते हो, हरिवंश राय बच्चन का काव्यखंड हो गया, अशोक धनवा का हो गया, यहाँ पर कुंवर नारायण का, ये सब काव्यखंड है, ये सब आपको बुक में आसानी से मिल जाता है। नाम तो आपने सुना होगा, निराला, तुलसीदास, ये सब आपका उमाशंकर जोशी, सब प्रख्यात आपका नाम है इनका, ठीक है। गद्य खंड से अगर बात करें तो भक्ति पद हो गया, बाजार दर्शन हो गया, महादेवी, ये सब आप लोगों का फणीश्वर रेणु का नाम सुना होगा। तो ये सब आपका सारा डिटेल्स में दिया गया है, पुस्तक के बारे में पूछ सकता है, नहीं तो दोस्तों संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, कारक, समास, मुहावरा हो गया, इसके अलावा दोस्तों आपका निबंध लेखन हो गया, पत्र लेखन हो गया, प्रवाची सब पूछ देगा भैया आँख को क्या कह, कहते हैं, तो बहुत सारा आँख को नेत्र कहते हैं, चक्षु कहते हैं, तो ये सब है। तो समास पूछ सकता है, मुहावरा पूछ सकता है दोस्तों, ठीक है, ये सब है, तो आसानी से आप लोग निकाल सकते हो, कोई ज़्यादा दिक्कत है नहीं। इंग्लिश का भी यहाँ पर दिया गया है। बाकी दोस्तों जो समान ज्ञान वाला हो गया ना, उसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो समान ज्ञान में आपको क्या क्या पढ़ना है, यहाँ पर है देश में दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पर अगर बात करें ना, देखो देखो भारत, झारखंड और भारत के पड़ोसी राज्यों के संबंध में पढ़ना है दोस्तों। विज्ञान, प्रगति, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, भारतीय भाषाएं हो गया, पुस्तक, लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल, खिलाड़ी, महत्वपूर्ण घटना, भारत का इतिहास, ठीक है, भूगोल, नागरिक, ये सब आपको पढ़ना है, मुद्रा, राजनीति वगैरह, ठीक है। और झारखंड से संबंधित आपको क्या पढ़ना है, ये इंपॉर्टेंट है जानना, क्योंकि झारखंड से स्पेशल आपका सवाल रहेगा। देखो झारखंड के सभ्यता हो गया, संस्कृति हो गया, क्योंकि झारखंड राज्य का स्थापना अभी दोस्तों ज़्यादा बाईस साल ही हुआ है। देखो भाषा, संस्थान, खाद, खनिज, भूगोल, इतिहास, ये सब झारखंड का आंदोलन हो गया, झारखंड का योगदान क्या है आंदोलन में, ये सब खेल खिलाड़ी, ये सब व्यक्ति का नाम, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, ये सब चीज़ आपको पढ़ना है। कंप्यूटर पे यहाँ पे देखो आपको क्या पढ़ना है, ये दोस्तों है यहाँ पर कंप्यूटर डंकन चार्ज में ये सब क्या पढ़ना है, ये डिटेल्स में आप लोग देख लीजिएगा। इसका मैं टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, खुद से भी चेक कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है।
देखिए दोस्तों डिटेल सिलेबस मैंने आपको दिखा दिया, तो सारा कुछ कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। झारखंड जी के दोस्तों क्या करना है ना आपको, एक अलग से बुक ले लीजिएगा और इसका सीमित सिलेबस है, ये थोड़ी एक बाहर से पूछेगा झारखंड में सबसे ज़्यादा किसका उत्पादन होता है, और सवाल पूछ देगा भैया झारखंड के किस डिस्ट्रिक्ट से सबसे ज़्यादा दोस्तों आपका कोयला होता है। झरिया आपको पता है सबसे ज़्यादा कोयला का उत्पादन फेमस है। वैसे ही आप अबरक पूछ देगा, फलाना फलाना खनिज संसाधन पूछ देगा, पहले मुख्यमंत्री कौन था, तो ये सब दोस्तों आपका क्वेश्चन पूछ सकता है। पहले राज्यपाल पूछ सकता है, पहले फीमेल राज्यपाल, ऐसे टाइप का क्वेश्चन पूछ सकता है। झारखंड से रिलेटेड रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। ये देखो उसके बाद स्किल टेस्ट होगा यानी टाइपिंग टेस्ट होगा। अब आप लोग सवाल पूछिएगा तीनों सर पेपर एक ही दिन होगा, ऐसा नोटिफिकेशन में कहीं नहीं बताया गया। जहां तक मुझे लगता है कि तीनों पेपर एक ही दिन मत ले लें, ठीक है, ये भी हो सकता है, ठीक है। चलो तो तैयारी आपको पहले से करके लेना कि भाई दो दो घंटे छः घंटा है तो हो सकता है ले ले। तो अब आगे की चीज़ है कि कैसे पता चलता है क्योंकि नोटिफिकेशन में नहीं है। स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट होगा एलडीसी में ढाई सौ वर्ड। अब टाइपिंग टेस्ट किस लैंग्वेज में होगा, ये हिंदी लैंग्वेज में होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। टाइपिंग ओनली हिंदी लैंग्वेज में आपको करना है, ठीक है। और फॉन्ट जो होगा ना कुर्ती देव फॉन्ट होगा, ठीक है, देव कुर्ती फॉन्ट, ये ध्यान रखिएगा। अब देखो यहाँ में एलडीसी दोस्तों ढाई सौ वर्ड है, दो परसेंट का एरर माफ है, ये नाइन्टी एट परसेंट का एक्यूरेसी कह सकते हो, पच्चीस वर्ड पर मिनट और दस मिनट का आपका समय रहेगा। स्टेनो या ये पोस्ट के लिए टाइपिंग प्लस स्टेनो का आपका टेस्ट होगा, यहाँ पर लिखा गया है कैटेगरी वाइज कितना कितना। सैलरी एलडीसी का उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ, ठीक है। बाकी स्टेनो के लिए और दोस्तों पीए के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ। इन हैंड आपका इसमें पच्चीस हज़ार, इसमें तीस हज़ार मिलने वाला है, ठीक है। अब देखो आपको दोस्तों डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए वो मैं बता देता हूँ। अगर आप झारखंड के हो तो सबसे पहले दोस्तों आपका कास्ट सर्टिफिकेट ध्यान रखिएगा। दूसरा है दोस्तों आपका डोमिसाइल, डोमिसाइल जिसको हिंदी में बोलते हैं निवास प्रमाण पत्र, और कास्ट मतलब जाति, जाति प्रमाण पत्र जो ये उन्नीस के बाद का होना चाहिए, बीस इक्कीस बाईस या लेटेस्ट बनवा लीजिए, ठीक है। अदर स्टेट को कास्ट सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है क्योंकि वो जनरल मांगे और जनरल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगना लगता है, नहीं बनवा आना तो बनता है, ठीक है। बस डोमिसाइल से काम हो जाएगा। तो ये सारा जानकारी मैंने आपको दे दिया। अब पेपर कब हो सकता है, आप लोग ये भी सवाल पूछ सकते हो। देखो पेपर तीन चार महीने लग जाएगा इसको करवाने में। अब सवाल उठा है कि सर पेपर ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा, पेपर कहाँ पर होगा। ये देखो झारखंड का वैकेंसी है ना, मैं आपको क्लियर कर दूं, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट की वैकेंसी होती है उसका होम सेंटर होता है। होम सेंटर का मतलब उसी स्टेट में होता है। आपके अब BIHAR को तो BIHAR में नहीं होगा, झारखंड की वैकेंसी है तो झारखंड में एग्जाम देने जाना होगा। अब BIHAR पुलिस का एग्जाम है, दिल्ली से आप कोई भर रहा है तब ये BIHAR में आना होगा, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी में अपना खुद के घर में, जिला में या शहर में मिलता है अपने दोस्तों पास में, लेकिन ये झारखंड की वैकेंसी है तो झारखंड में एग्जाम सेंटर होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो सारा जानकारी मैंने आपको दे दिया। कोई सवाल पूछना हो, कोई डाउट हो तो Comment के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।